आपकी राय? तो जब हम करेंगे तो पता लग ही जाएगा। सलमान खान का करेंगे, मारेंगे, यहीं जोधपुर में मारेंगे तो पता लग जाएगा इनको।
बस की बड़ी जानकारी यह है कि टिल्लू ताजपुरिया की हत्या कर दी गई है। दरअसल देश की सबसे बड़ी जेल तिहाड़ जेल में इस हत्याकांड को सुबह तड़के 6:30 बजे अंजाम दिया जाता है।
व्यक्ति को मिलनी चाहिए जेल के भीतर सजा, उसे आम आदमी पार्टी दिला रही है वीवीआईपी मजा।
और अगर मान लीजिए कि वो ना माफ़ी मांगना चाहे, वो कहे मैंने उसके लिए कोर्ट कचहरी सब जो है वो जो होता मेरे लिए, मैं जेल में भी रह लिया,
तो सर हम इसका अहंकार तोड़ेंगे कभी?
जेल वर्ड सुनते ही आप सबके मन में एक ऐसी जगह की तस्वीर आती होगी जहां बहुत से कैदी एक बड़ी ही दर्दनाक और बुरी जिंदगी जीने पर मजबूर होते होंगे। वॉशरूम के नाम पर बहुत से गंदे और टूटे हुए कमोड्स, नहाने के लिए बाथरूम के नाम पर एक टूटी फूटी सी जगह, खाने के लिए जानवरों जैसा खाना और एक नरक से भरी हुई जिंदगी। क्यों, यही आपके मन में आता होगा जेल का नाम सुनते ही, है ना? और जेल के बारे में सोचकर ही आप में से ज्यादातर लोगों की रूहें कांप उठती होंगी। और तो और रूहें कांपना सही भी है, क्योंकि जेल की जिंदगी इतनी बुरी इसलिए भी होती है ताकि कैदियों की बुरी हालत को देख कोई आम आदमी जुर्म करने की सोचे भी ना। लेकिन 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 क्या होगा अगर मैं आपसे बोलूं कि ये बस सिक्के का एक पहलू है जो आपको दिखाया जाता है? क्या होगा अगर मैं आपसे बोलूं कि जेल की जिंदगी हर कैदी के लिए मुश्किल नहीं होती है? क्या होगा अगर मैं आपसे बोलूं कि जेल में बहुत से कैदियों को बड़ा ही वीआईपी ट्रीटमेंट दिया जाता है? अगर आप indian jails की पूरी सच्चाई जानना चाहते हैं तो वीडियो को एंड तक जरूर देखें, क्योंकि इस वीडियो में indian jails की डार्क साइड से लेकर एक लग्जरी लाइफस्टाइल हर चीज का खुलासा करा गया है। देखिए, अगर आप थोड़ी बहुत न्यूज़ देखते होंगे तो आपने न्यूज़ चैनल्स पर जरूर देखा होगा कि कैसे बड़े गैंगस्टर जेल में बैठकर ही अपना पूरा गैंग ऑपरेट करते हैं। जहां दूसरे आम कैदियों को जेल में सही से खाना पीना तक नहीं मिलता है, वहीं बड़े गैंगस्टर्स को जेल में मोबाइल फोन से लेकर लग्जरी कैबिन तक सब मुहैया कराए जाते हैं और कैदी अपने जुर्म का काम जेल में बैठे बैठे बड़े ही आराम से ऑपरेट करते हैं। और हमें ये जानने की सख्त जरूरत है कि जेल में बंद हर वो कैदी जो अमीर या पावरफुल है वो आम आदमी से भी ज्यादा लग्जरी लाइफस्टाइल जी रहा होता है। उन्हें अच्छे कपड़े, अच्छा खाना, मोबाइल फोन्स, रहने के लिए एक लग्जरी कैबिन, यहाँ तक कि शराब से लेकर ड्रग्स सब प्रोवाइड करा जाता है। जस्ट because वो बड़े ऑफिसर्स को या तो अच्छी खासी घूस खिला देते हैं या तो उनकी पकड़ बहुत ऊपर तक होती है। अगर हम बात करें एग्जाम्पल्स की तो आपके सामने एग्जाम्पल्स की कमी ही नहीं है। चाहे आप अतीक अहमद का एग्जाम्पल ले लें या लॉरेंस बिश्नोई जैसे बड़े गैंगस्टर्स का, हम सब जानते हैं कि कैसे ये सब जेल में बैठे बैठे ही अपना मौत का कारोबार चलाते हैं। सिद्धू मूसेवाला मर्डर से लेकर उमेश पाल हत्याकांड, सारे मर्डर्स की प्लानिंग इन गैंगस्टर्स ने जेल में बैठे बैठे ही करी थी। खुद तो ये जेल की चार दीवारियों में सुरक्षित रहते हैं, लेकिन इनके इशारों पर इनके गुर्गे सारे मर्डर्स को अंजाम देते हैं। और तो और आप ये भी जानते होंगे कि कैसे अतीक अहमद जेल से ही बड़े बड़े बिजनेसमैन को फोन पर धमकी देकर फिरौती लिया करता था। यहाँ तक कि अतीक अहमद ने तो एक बिजनेसमैन को अगवा करके सीधा जेल में ही बुलवा लिया था ताकि वो उसको सबक सिखा सके। और दूसरे एग्जांपल्स की अगर हम बात करें तो आपने खुद ही देखा होगा कि कैसे लॉरेंस बिश्नोई ने पुलिस की नाक के नीचे से खुलेआम जेल से मीडिया को लाइव इंटरव्यू दिया था, जिसमें लॉरेंस ने खुद बताया था कि जेल में उन्हें मोबाइल फोन से लेकर टेलीविजन सब की सुविधा मिल जाती है। और तो और उन्होंने खुलेआम ये लाइव टीवी पर कन्फेशन भी करा था कि उन्होंने एक सिद्धू मूसेवाला मर्डर करवाया था और अगला मर्डर सलमान खान का करवाएंगे, और वो भी जेल में बैठे बैठे। तो इन सब से आप समझ ही सकते होंगे कि indian jails में कैसे बड़े कैदियों को वीआईपी ट्रीटमेंट दिया जाता है, जिससे उनके इरादे और मजबूत होते हैं। अब लॉरेंस बिश्नोई और अतीक अहमद तो कुछ ही एग्जांपल्स हैं, लेकिन अगर सच्चाई की बात करी जाए तो आज के समय में indian jails बड़े कैदियों के लिए एक लीगल गैंगस्टर्स का अड्डा बन चुका है, जहां से वो जो मर्जी वो कर सकते हैं। और तो और इन गैंगस्टर्स के लिए जेल अब एक सेफ जगह बन गई है, जहां से वो जो मर्जी वो करे वो तब भी सेफ रहेंगे, क्योंकि अगर वो बाहर रहे तो या तो उनका एनकाउंटर हो जाएगा या तो वो गैंग वार में मारे जाएंगे। ये तो बात हुई जेल में कैद बड़े गैंगस्टर्स की लाइफस्टाइल की, लेकिन वहीं अगर हम आम कैदियों की बात करें तो आम कैदियों की जिंदगी पिंजरे में बंद किसी जानवर से भी बदतर है, क्योंकि खाने के नाम पर उन्हें ऐसी चीजें दी जाती हैं जिनसे बस वो जिंदा रह सके। पहनने के लिए फटे कपड़े, वॉशरूम के नाम पर गंदे और टूटे फूटे टॉयलेट्स और दूसरे कैदियों के द्वारा टॉर्चर के सिवाय आम कैदियों को जेल्स में कुछ नहीं मिलता। अब कहने को तो हमारी सरकार ये दावा करती है कि indian jails को इस तरीके से डिजाइन करा गया है कि कैदी यहाँ से एक वेल डिसिप्लिन्ड सिटीजन बन के निकल सकते हैं, लेकिन सरकार के दूसरे दावों की तरह ही यह दावा भी सरासर झूठ है। जेल में कैदियों को वेल सिटीजन बनना तो छोड़ ही दीजिए, बल्कि उनको वहां जानवरों से भी बदतर ट्रीट करा जाता है, जिससे वो और खूंखार और खतरनाक कैदी बन जाते हैं, जो कि जेल से बाहर आकर और बड़े बड़े क्राइम्स को अंजाम देते हैं। अब अगर बात करें जेल के अंदर कैदियों की सुरक्षा की, तो आप सब उसकी भी सच्चाई भली भांति जानते होंगे कि जेल में कैदियों की सिक्योरिटी नाम की चीज रह ही नहीं गई है। कभी जेल में ही पुलिस के सामने गैंग वॉर हो जाती है, कभी पुलिस वालों को ही कैदियों के द्वारा मौत के घाट उतार दिया जाता है एंड एटसेट्रा। आपने हाल ही में देखा होगा कि कैसे गैंगस्टर टिल्लू ताजपुरिया को जेल के अंदर ही चाकुओं से गोदकर मार दिया गया था और पुलिस बस खड़े होकर तमाशा देख रही थी। तो इससे साफ ये पता चलता है कि indian jails में कैदियों की सुरक्षा सिर्फ नाम नाम की रह चुकी है। लेकिन सोचने वाली बात तो ये है कि indian jails का इतना बुरा हाल आखिर हुआ कैसे? क्यों आखिर indian jails आम कैदियों के लिए नर्क और बड़े गैंगस्टर्स के लिए स्वर्ग बन चुकी है? क्यों आखिर हमारी सरकार इतनी सच्चाई जानने के बावजूद इन सब मुद्दों के खिलाफ कोई एक्शन नहीं लेती? देखिए, अगर हम इन सवालों के जवाब की बात करें तो आज के समय पर हमारा सिस्टम इस कदर करप्ट हो चुका है कि जहां पहले एक करप्ट ऑफिसर को ही ढूंढना कठिन काम हुआ करता था, वहीं अब इसका उल्टा हो चुका है। यानी अब सिस्टम में एक अच्छे और नॉन करप्ट ऑफिसर को ढूंढना भूसे में सुई ढूंढने की तरह हो चुका है। अब हमारे ऑफिसर्स को पैसों और घूस के सिवाय कुछ नहीं दिखता। अब बड़े बड़े ऑफिसर्स पैसों और घूस के लिए इतना बिक चुके हैं कि उनके अंदर अब इंसानियत रह ही नहीं गई है।
अब हाल ये है कि जिसकी जेब में ज्यादा पैसा होगा वो अब हर सरकार और हर कानून से ऊपर होगा, क्योंकि पैसे वाला आदमी हर एक ऑफिसर को चंद लाख रुपयों में खरीद सकता है। और इन्हीं सब का रिजल्ट है हमारी indian jails की इतनी बुरी हालत, जहां बड़े और अमीर कैदी ऑफिसर्स को घूस खिलाकर जेल में जो चाहे वो कर सकते हैं, जो चाहे वो पहन सकते हैं और जिससे चाहे उससे मिल सकते हैं। वहीं अगर हम आम कैदियों की बात करें तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि इन ऑफिसर्स की वजह से उनकी हालत जानवरों से भी बदतर हो चुकी है। तो अगर हम इस वीडियो के कंक्लूजन की बात करें तो इस वीडियो का कंक्लूजन यही निकलता है कि इंसान जैसे जैसे तरक्की करता है वैसे वैसे वो लालची होता जाता है। जैसे हमारे ऑफिसर्स जो इतनी बड़ी पोस्ट पर होने के बावजूद चंद रुपयों के लिए इतने करप्ट हो चुके हैं। खैर ऐसा नहीं है कि आज के टाइम पे सिस्टम में अच्छे और ईमानदार ऑफिसर्स रह ही नहीं गए हैं, बल्कि आज भी हमारे सिस्टम के अंदर अच्छे और ईमानदार ऑफिसर हैं, लेकिन उनकी मात्रा बहुत ही ज्यादा कम हो चुकी है और हमारे सिस्टम को ईमानदार और अच्छे ऑफिसर्स की बहुत ही ज्यादा जरूरत है। और हमें ऐसे ऑफिसर से ही सीख लेनी चाहिए और हमें ऐसे ऑफिसर्स को ही सपोर्ट करना चाहिए। इसी मैसेज के साथ मैं आपसे अलविदा लेता हूं। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। जय हिंद, जय भारत।